हाई फ्रेंज, वेलकम टो और चैनल जाइकाला जवाब आज मैं आपको बटर चिकन बनाना सिखाऊंगी बटर चिकन के दो स्टेप्स हैं पहले इसकी चिकन की मेरिनेशन है और फिर इसकी ग्रेवी है चिकन की मेरिनेशन के लिए हमें चिकन चाहिए बोनलस, 1.5 kg जिसके मैंने इस तरह से क्यूप्स काट ली है लेमन जूस 1 टेबल स्पून, दही 2 टेबल स्पून, 1.5 टी स्पून कॉरियंडर पाउडर, 1.5 टी स्पून रेड चिली पाउडर, 1 टी स्पून गार्लिक पेस्ट, 1 टी स्पून सॉल्ट, और 1.4 टी स्पून है गरम मसाला पाउडर ये तमाम चीजें आप चिकन में डालेंगे और इसको मेरिनेट करेंगे और फिर हम इसको अलग से यहां तो आप बेक कर ले यहां आप कुक कर लें अलग से इसकी ग्रेवी के लिए हमें चाहिए ओल, दो प्यास, स्लाइस्ट, तीन टिमाटर, अद्रक और लसन ये मैंने साबत इसलिए रखे हैं कि जब हम इसको कुक करेंगे तो बाद में हमने इसको ब्लेंट करना है तो आप इसको मोटा मोटा इस तरह काट सकते हैं मसालों में जीरा, साबत, वन टी स्पून, कॉरियंडर पाउडर, वन टी स्पून, ये है लाल मिर्चों का पाउडर जो के रंग वली मिर्चे होती है इससे बटर चिकन का जो कलर है वो बहुत अच्छा आता है ये है वन टी स्पून देगी लाल मिर्च, आठ से दस काजू, कैश्यू नट्स, दो से तीन ग्रीन चिली, कसूरी मेथी वन टी स्पून और आखर में हमें बटर चाहिए होगा, शुगर वन टी स्पून, कौटर टी स्पून गरम मसाला पाउडर और क्रीम चाहिए होगी हमें तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले चिकन को हम मैरिनेट कर लेंगे लीमो का जूस, दही, धन्या पाउडर, लाल मिर्च का पाउडर, नमक, लसन पाउडर और गरम मसाला पाउडर यह तमाम चीजे हमने इसमें शामिल कर दी हैं और अब आप इसको जो है वो तकरीबन आप एक से दो घंटे इसको मैरिनेट के लिए छोड़ दें ओर अब तक हम इसकी ग्रेवी जो है वो कोक कर लेते हैं ग्रेवी के लिए हमने अपने एक पैन में क्वाटर कप ऑउड डाला और साथ ही हमने अपने दो प्यास स्लाइसट दाद दीए ऌर इनको हम हलका सा लाइट гол जो है वो प्राई कर लेंगे अगर आपसे कोई भी चीज मिस्स हो गई है तो आप रेसिपी कार्ट को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं हम इसको थोड़ी देफ प्राइ करते हैं यहास हमारी देखें लाइट गोल्डन हो रही है इसमें हम टेमाटर और यह अधरक लशन जो है साबस दाल देए इसके साथ ही हम अपने यह सारे मसाले डाल देंगे जिसमें काजू है लालमिच्वा पाउदर धनिया जीरा कसूरी मेथी और साथ ही में हम यह तीन हरी मिर्चे इनकी में डंडी निकाल रही हूँ और यह भी हम डाल जाएंगे और हम साथ ही कौटर कप मैं पाणी डाल रहे हूँ ताके यह मसाले जोने जले नहीं अब उस ग्रेवी को आपने हलकी आंच पे तकरीबन यह पची से तीस मिनट यह कूक होती है इतनी दर कूक करते हैं कि यह टिमाटर्स बहुत सोक्ट से हो जाएं और आपका जो है वह बहुत अच्छा ता एक मसाला जरे त्यार हो जाएंगे अब हम इसको ढख के 25 से 30 मिनट मैं इसको कोग करूंगी हलकी आंच पे यह देखे इस तरह यह स्लो कोग होगी आंच मैंने बिल्कुल हलकी कर दिया और अब हम इसको ढख के 25 से 30 मिनट कोग करेंगे दीड़ीद इसको चुह कोग किया था और अब इसकी यह शकल आप ऑइसको देखे है और हम इसको रूम टेमपरेशर पर कूल ड़ावन कर के ब्लैंड करेंगे अब हम इसको ब्लैंड करेंगे अब आपने अपने blended mixture को एक चनी में डालना है और इसको चान लेना है इसको चानना बहुत ज़रूरी है ताके हमारी जो gravy है वो बिल्कुल silky और smooth बने तो हम इसको इस चनी की मदद से सारी gravy जो है वो चान लेंगे चिकन को मैंने skewers पे लगा के मैं इसको बेक करूंगी 10 मिनिट के लिए तकरीबन 220 डिग्री सेंटिग्रेट पे और अगर आप बेक नहीं करना चाहते तो आप इसको बिशक फ्राइंग पैन में कर लें या ग्रिल पैन पे ग्रिल कर लें या आपकी मर्जी है चिकन हमारा बेक ह इसको हम स्कीवर से निकाल देंगे और इसके बाद फिर हम इसको अपनी ग्रेवी में शामिल करेंगे ये हमारे चिकन पीसिस रेडी हैं अब हमने जिस पैन में अपना ग्रेवी बनाई थी उसी पैन को हम यूज करेंगे और इसमें डाल देंगे बटर तकरीबन आप 3-4 टे इसमें बिल्कुल भी नहीं होती है इसको जब आप बटर में डालेंगे तो आपका जो बेवी का कलर है अच्छा आता है देखिए यह हो गया और साथ ही मैं यह ब्लेंड़ और सीव जो हमने इसको ब्लेंड करके छान लिया था प्यूरी को इस प्यूरी को हम डाल देंगे देखिए और अब हम इसको थोड़ी देर कोख करेंगे थोड़ा सा में साथ ही पानी डाल दूंगी ताकि जतना मसाला इसके था यह भी इसमें आ जाए अब हम इसमें अपने यह कोख चिकन के पीसिस डालेंगे और इतनी देर अभी हमने मीडियम आंच पर करना है कि इसका जो और बटर है वो बाहर ऊज़ा होने लगे यह देखिए अभी हम इसको ढख के जो है को करेंगे इस वक्त आप अपना सॉल्ट भी चेक कर सकते हैं अगर आपको सॉल्ट कम लग रहा तो आप डाल सकते हैं यहां पर मैं शुगर डालूंगी वन टीस्पूर और गरम मसाला करेंगे जब तक कि इसका ओई उपर नहीं आ जाता है जब ही पकेगा कि देखिए इसमें हलका हलका ओई जो है वो उपर आ रहा है आप मैंने थोड़ा सा इसमें कोटर का पानी भी थोड़ा सा डाला था और अब यह इसकी शकल इस तरह है हम इसको मजीद थोड़ी दिर और अच्छी तरह आ जाए यह देखिए तेल इस पर उपर आ गया है इस पर हम थोड़ी सी क्रीम डालेंगे दो से तीन टेबल स्पूम आप तकरीबन तीन से चार भी डाल सकते हैं और अब हम इसको डिश आउट करेंगे बटर चिकन को मैंने डिश आउट कर दिया है मैंने इसक क्रीम के साथ गार्णिश किया है आप इस बटर चिकन को नान या रोटी के साथ तंदूरी रोटी के साथ आप इंजॉय कर सकते हैं और थैंक्यू फर वाचिंग आर वीडियो